चलो गाइस, अभी हम बात करेंगे जो आज हो रहा था legendsleaguecricket का तीसरा मैच हो रहा था Indian Maharajas versus World Giants के बीच में। तो बहुत ही अच्छा मैच हुआ क्योंकि हमें देखने को मिला लेजेंड्स फिर से मैच खेलते हुए। तो इंडिया के बहुत पुराने खिलाड़ी जैसे कि मोहम्मद कैफ हुए, नमन ओझा हुए, यूसुफ पठान हुए, ये सब एक्शन में देखने को मिले। और वर्ल्ड का भी बहुत अच्छा, जैसे कि पीटरसन, इमरान ताहिर जो रिटायरमेंट ले चुके हैं, तो उनको देखने को मिला, तो बहुत अच्छा लगा देखने में। तो मैच तो बहुत अच्छा था, बहुत ही इंटरेस्टिंग मैच था, आपको बताऊंगा आगे, तो बने रहे वीडियो में। तो पहले बल्लेबाजी करते हुए Indian Maharajas ने, अगर मैं आपको बता दूं तो Indian Maharajas ने अपना पहला मुकाबला भी जीत चुके थे जो एशियन लेजेंड्स के अगेंस्ट। तो आज उनका दूसरा मैच था World Giants के अगेंस्ट, जिसके कि इंडिया ने पहले बल्लेबाजी किया। और नमन ओझा क्या पारी खेले, तो शायद ये अपनी क्रिकेटिंग कैरियर में भी इतना अच्छा कभी नहीं खेले होंगे मेरे ख्याल से। वो 69 बॉल 140 रन की पारी खेले, 15 चौके और छः, नौ छक्के लगाए। और वासिम जाफर तो जीरो, बद्रीनाथ भी जीरो, और मोहम्मद कैफ उनका बहुत ही अच्छा साथ दिया, 47 बॉल 53 रन की पारी खेली। तो इतना ही था। इंडियन लेजेंड 209 रन बनाया 3 विकेट के नुकसान पर 20 ओवर में। तो उसके बाद आया बैटिंग हमारे World Giants के, जिनके कि ओपनर थे हमारे केविन पीटरसन और केविन ओब्रायन आयरलैंड के। तो केविन ओब्रायन तो अटैक कर रहे थे पर बहुत जल्दी आउट हो गए। तो उसके बाद केविन पीटरसन अटैक कर, करना शुरू कर दिए, वो बहुत अच्छी 50 लगाए। अगर बॉल की बा-, बात बता दूँ, 27 बॉल 53 रन की पारी खेली। उसके बाद कोई भी उतने अच्छे बैटिंग नहीं कर पाए उनकी तरफ से। उसके बाद Brad Haddin 13 ball 21 run की पारी खेले ब्राड, ब्राड हाडिन। उसके बाद डारेन सामी भी ट्राई किए मारने को, 11 बॉल 28 रन बनाए। और आखिर में अंत में आते आते इमरान ताहिर ने बहुत ही अच्छी पारी खेली, बहुत ही अच्छी। तो मुझे तो ऐसा लग रहा था कि पूरी तरह से हार जाएंगे। और उसके बाद मॉर्नी मोर्केल आए, 15 बॉल 21 रन पारी, और इमरान ताहिर ने मैच चेंज किया, 19 बॉल 52 रन की पारी खेली। तो लगभग 12 की था शायद रिक्वायर्ड रन रेट, शायद के 12 के ऊपर था रिक्वायर्ड रन रेट। उसके बाद लास्ट 3 ओवर जो अटैक किया इमरान ताहिर ने, तो वहाँ से इंडिया महाराजास के हाथ में मैच छूटा, हाथ से मैच छूटा और वर्ल्ड लेजेंड्स ने, world giants sorry world giants ने मैच जीत लिया है। और अभी ये जो लीग चल रहा है, तीनों टीम जो खेल रहे हैं, Asian legends, Indian Maharajas and world giants, तो तीनों एक एक मैच जीत कर अभी बराबरी पर खड़े हुए हैं। तो कल तो मैच नहीं है, फिर से ट्वेंटी फोर्थ को मैच है Indian Maharajas and Asian legends के बीच में, तो उसका कवरेज भी लेके आपके पास आएंगे। तो ये मैच अगर कहाँ देखे आप पूछेंगे तो ये मैच आप टेन वन पे देख सकते हैं और टेन थ्री में भी शायद टेलीकास्ट कर रहे हैं, तो टेन नेटवर्क पे बेसिकली आप देख सकते हैं। तो अभी मैं मैं आपसे विदा लेता हूँ, बाय बाय दोस्तों।